चलो आज हम लोग लंच में बनाते हैं kathal ka kofta, जो बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो kathal ki sabji तो आपने बहुत खाई है, तो चलो आज हम लोग बनाते हैं लंच के टाइम में kathal ka kofta. तो सबसे पहले मैंने kathal को पहले से काट लिया था, उसके बाद फिर हम लोग इसका अपर जो पोर्शन होगा ना उसे भी हम लोग अच्छी तरह से काट लेंगे। ऐसे भी इसमें कोई टेस्ट नहीं होता है, तो इसको अगर ऐड करने का कोई मतलब नहीं है, तो इसलिए इस ऊपर वाला जो भी पोर्शन है ना उसे हम लोग काट लेंगे। और उसके बाद फिर ये देखो मैंने सब चीज़ को अच्छी तरह से काट लिया है और इसे एक बार मैंने वॉश कर लिया। उसके बाद फिर मैंने कुकर चढ़ाया, उसे मैंने ऑन कर लिया पहले गैस को कि थोड़ा सा कुकर हीट हो जाए। उसके बाद फिर मैंने जो kathal को चॉप किया था मैंने उसमें वो डाला और उसके बाद फिर इसके साथ में ही ना हम लोग इसमें आलू भी डाल देंगे, जिससे क्या होगा ना kathal और आलू दोनों अच्छी तरह से पक जाएंगे और उसके बाद फिर जो हमारा kofta है उसका बाइंडिंग अच्छा होगा। उसके बाद फिर मैंने एक छोटी चम्मच इसमें नमक ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें एक चौथाई कप के अप्रॉक्स इसमें मैंने पानी ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसे कुक होने के लिए रख लिया। तो चार पाँच विसिल में अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे। तब तक हम लोग और भी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो मैंने सबसे पहले टमाटर को ग्राइंड कर लिया। तो मैंने दो टमाटर को पहले से चॉप करके रखा था, उसे मैंने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया। बिल्कुल आपको इसका एक पेस्ट बना लेना है, पतला सा ये बन जाएगा। ऐसे भी जो टमाटर होता है ना उसमें वाटर की कंसिस्टेंसी रहती है, तो वो एकदम ऐसा रनी कंसिस्टेंसी में बन जाएगा। अब उसके बाद फिर हम प्याज की ग्रेवी बनाएंगे। तो पहले मैंने लहसुन डाला चार पांच कलियाँ, उसके बाद फिर मैंने एक कटोरी प्याज डाला, उसके बाद हरी मिर्च डाली, बारीक कटा हुआ अदरक डाला, दो इलायची डाली, उसके बाद दालचीनी डाली, उसके बाद फिर मैंने लौंग डाला, जीरा डाला, जायफल डाला थोड़ा सा, और उसके बाद फिर मैंने सब चीज़ को अच्छी तरह से ग्राइंड कर दिया। ये सारे मसाले साथ में खड़े खड़े जाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी जो kofta का टेस्ट होगा ना वो आएगा। तो ये देखो प्याज की भी ग्रेवी बिल्कुल रेडी है और मैंने देखा तो जो हमने kathal बनाने के लिए रखा है वो भी बिल्कुल पक चुका था। ये देखो एकदम अच्छी तरह से kathal पक गया है। उसके बाद फिर मैंने आलू को भी चेक किया तो ये देखो ये भी बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। उसके बाद फिर अब हम सब चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मैश करेंगे। तो जो भी kathal और आलू मैंने बॉईल किया था उसे मैंने आलू और kathal को अच्छी तरह से मैश कर लिया। तो आपको बिल्कुल इसी तरह से मैश कर लेना है। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डाला और उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया, एक छोटी चम्मच मैंने सादा नमक ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें तीन चम्मच के अप्रॉक्स बेसन ऐड किया था, जिससे बाइंडिंग अच्छी आए। तो उसके बाद फिर मैंने सब चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। तो जब आप मिक्स करोगे ना उससे पहले अपने हाथों में सरसों का तेल लगा लेना, जिससे क्या होगा ना कोफ्ते के लिए जब हम लोग गोल गोल कोफ्ते बनाएंगे तो उससे बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मैंने अपने दोनों हाथों पे सरसों का तेल अप्लाई कर लिया था और फटाफट मैंने कोफ्ते बना लिए। ये देखो हमारा kofta बिल्कुल रेडी है। अब उसके बाद हम लोग कोफ्ते को अच्छी तरह से छान लेंगे। तो मैंने पैन को पहले से ही गर्म रख होने के लिए छोड़ दिया है। तो बिल्कुल आपको रिफाइंड ऑयल डाल के एकदम अच्छी तरह से पहले गर्म कर लेना है। उसके बाद फिर मैंने सारे कोफ्ते को अच्छी तरह से छान लिया। कोफ्ते बहुत सॉफ्ट बने थे, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपके कोफ्ते टूटे नहीं। तो बिल्कुल हल्के हाथों से और आराम से मैंने पैन में सारे कोफ्ते को डाल दिया और आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे छान लेना है, एकदम अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो आपको इसे तब तक फ्राई करना है जब तक एकदम ये क्रिस्पी ब्राउन ना हो जाए, एकदम क्रिस्पीनेस जो होता है एकदम गोल्डन ब्राउन कलर ना दिखने लगे। उसके बाद फिर मैंने सब चीज़ को छान के टिश्यू पेपर में रख दिया, जिससे क्या होगा ना, जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद फिर मैंने सरसों का तेल लिया था तीन चम्मच के अप्रॉक्स। मैंने उसमें एक छोटी चम्मच हींग डाला, जीरा डाला और उसके बाद फिर दालचीनी डाला, तेज़ पत्ता डाला और लाल मिर्च डाल के थोड़ा सा सौटे कर लिया। उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया था और सब चीज़ को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया पहले और उसके बाद फिर मैंने इसे सौटे कर लिया एकदम लो फ्लेम में। उसके बाद फिर जो प्याज का पेस्ट मैंने बनाया था मैंने वो ऐड किया और इसे दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाला, एक छोटी चम्मच मैंने हल्दी का पाउडर डाला, एक छोटी चम्मच मैंने सब्जी मसाला इसमें ऐड किया, एक छोटी चम्मच मैंने नमक ऐड किया और सब चीज़ को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। उसके बाद फिर जो मैंने टमाटर की प्योरी बनाई थी मैंने वो ऐड किया इसमें एक कटोरी के अप्रॉक्स और सब चीज़ को मैंने अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट के लिए पका लिया। उसके बाद फिर मैंने इसमें आधा कप के अप्रॉक्स पानी दिया था दो बार, तो समझो तो एक कप मैंने इसमें पानी ऐड किया और इसे मैंने तब तक कुक किया जब तक इसमें थोड़े से एक बॉयल ना आ जाए। तो इस स्टेज तक आपको इसे कुक कर लेना है। उसके बाद फिर मैंने इसे लीड से थोड़ा कवर कर दिया और पाँच मिनट के लिए मैंने इसे कुक होने के लिए छोड़ दिया लो फ्लेम पे। उसके बाद फिर जो भी कोफ्ते मैंने फ्राई किए थे मैंने वो ऐड किया इसमें। उसके बाद फिर मैंने इसे सारे कोफ्ते को अच्छी तरह से ऐड कर लिया, थोड़ा सा मैंने इसे मिक्स कर लिया, दो मिनट के लिए कुक कर लिया और उसके बाद फिर मैंने लिड से कवर करके इसे पाँच मिनट के लिए रख दिया। उसके बाद फिर ये देखो हमारे कोफ्ते बिल्कुल तैयार है, बहुत टेस्टी लगा था खाने में। मैंने इसे चावल के साथ बनाया था लंच में। ऊपर से मैंने दो चम्मच के अप्रॉक्स इसमें घी डाला जिससे इसका टेस्ट और इन्हेंस होगा। धनिया पत्ता से मैंने इसे गार्निशिंग किया और ये देखो हमारे कटहल के कोफ्ते एकदम तैयार है। लग रहा है कि ये कटहल का kofta है नहीं ना, बस जब तक इसे टेस्ट नहीं करोगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये कटहल का kofta और सच में बहुत टेस्टी बना था। आप ज़रूर इसे ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो एंड प्लीज़ सब्सक्राइब करो। लाल वाले बटन को जल्दी से प्रेस करो।